एक दम से ही धेरादून का मौसम बिलकुल चेंज हो गया जहां मैं जब आया था जब इतनी तेज धूपती और अब एक दम पूरा मौसम चेंज हो गया तो ऐसे में फिर फायदा नी था रूब में बैठनेगा तो मैंने बस चेक-इन किया थोड़ा सा रेस्ट किया अपना लं अच्छा है 9.1 किलो मेटर आदा घंटा लगेगा और रास्ता बहुत ही अच्छा है तो मैंने सोचा कि जब मौसम अच्छा हो गया है तो क्यों ना मैं भी अपना बहार निकलूँ होटल में अकेले पड़े रहने का कोई फायदा नी था तो इसे लिए अब चलते हैं पहली जगे पी जह स्तुत हरा पी है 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 अजय है पाहई प्ला कर दो अबदा है झाल झाल सबसे बड़ी दिक्कत है वो यहां पर है पार्किंग की मतलब ऐसा कोई डेजिगनेटिड पार्किंग स्कॉट नहीं है आपको एक पर्ची मिलेगी और उसके बाद आपको अंदर आके जगह ढूननी पड़ेगी कहीं साइड में गारी लगाने की 50 रुपे फिर भी देने पड में गारी करने का मैंने एक ठीक ठाक साइड बें कारी लगा चारी कर दिये और मिरको एक चीज का जो ध्यान रखना पड़े का कि अहां से ज्यादा लेट ना निकलूं क्योंकि जो नीचे जाने का रास्ता है वह एक तरीके से वन वे टाइप ही बहुत ही पतला है तो अगर जरा सा भी जाम लगया तो भाई बहुत लंबे फश्जाएंगे पता नहीं मेरी आवाज कितनी सा बच में आरी होगी कि पानी का फ्रो बहुत तेज है तो यहां पे सहस्त्र धारा के बारे में जो कथा प्रच लेता है वह यहां के बारे में आपने पानी जो एक बार पी लेता है उसके पेट के सारे रोग और चर्म रोग यानि कि फिन पी बहुत प्रॉबलम हो उससे निजात मिल जाती है और यहां पर बहुत सारे लोग अपने कोलियों से ग्रसित बच्चों को भी नहलाते हुए नजर आते हैं इस रोपके भी है जो देखो दूर वहां पर दिखाई दे रहा है पर अभी उसके काफी वेटिंग है तो इसलिए मैं उस पर नहीं जा रहा लेकिन रोपके असे आप सामने तो मैं वापस अपने होटल रूम में आ गया था, आके मैंने कोई व्लॉग नहीं किया, कुछ नहीं किया, in fact डिनर भी नहीं किया, मैं आके सिधा सो गया था, और फिर मैं सुभा उठा हूँ, तो मेरे को अब थोड़ा बेटर फील हो रहा है, तो अब मैं अगली जगा देखन यही एफराई है, जो कि देहरादून में सिचुएटेड है, तो भाई एफराई के अंदर चार म्यूजियम है, जनका आपको एक यह जोइन टिकेट मिल जाएगा, तीस रुपेगा, और किसी भी म्यूजियम के अंदर फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी बिल्कुल भी अलाउड नहीं है, अब भाई देव भूमी उत्रा खंड आओ, और महादेव के दर्शन किये बिना चले जाओ, यह तो नहीं हो सकता, तो अब जो मागली जगे आया हूँ, वो है टपकेश्वर महादेव मंदिर, बहुत ही मानावा मंदिर है महादेव का देहरादून में, तो चलो आप लोगो को भी दर्शन कराता हूँ, यह है इस टपकेश्वर महादेव मंदिर की पार्किंग, काफी बड़ी पार्किंग है, स्पेशियस, कहीं भी आप अपनी गाड़ी खड़ी कर सकते हो, मेरे गाड़ी यहाँ खड़ी हुई है, और अब चलते हैं अंदर, तो मंदिर परिशर के अंदर, फोटोग्राफी और विडियोग्राफी अलाउड नहीं है, लेकिन, बहुत ही अच्छा भी हो रहा है, क्योंकि सावन में महादेव के दर्शन हो गए, तो मले में आपको नहीं दिखा पाया, लेकिन मेरे को बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, तो यह फाइनली देरादून की गर्मी, दो दिन जहलने के बाद बारिश भी आ गई, तो दो दिन से देरादून में जैसा मौसम हो रहा था, बिलकुल उससे उल्टा मौसम हो गया है, बहुत ही बढ़िया बारिश होई, और बारिश है फाइनली रुख गई है, और मैं वापस आ गया हूं गाड़ी में, तो अब वापस चलता हूं होटल की तरफ, तो फाइनली आगे हूं रूम में, और अब पूरे दिन भूमने के बाद बहुत तेज नींद आ रही है, नींद मेरी आखों पे भी दिख रही होगी, तो चलो भी इस वीडियो को गरते हैं, यहीं पे खतम, वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर देना, च